दोस्तों, आप में से बहुत सारे ऐसे छात्राएँ हैं जिन्होंने स्नातक पास कर चुकी है और उनका लगातार एक कमेंट आते रहते कि स्नातक Pass Scholarship के लिए आवेदन कब से स्टार्ट होंगे। मैंने कई बार ये भी देखा है कि जब भी आवेदन स्टार्ट होते हैं तो बहुत सारे छात्राएँ आवेदन ही नहीं कर पाती है। कारण क्या होता है कि मैं अभी कुछ काम बताऊंगा, ये काम अगर आपका हुआ रहेगा तो 100% आपको Scholarship की लाभ मिलनी तय है, कहीं से कोई परेशानी नहीं होगी। अगर अभी तक वो काम नहीं हुआ है, क्योंकि इसमें कई सारे अलग-अलग काम करने होते हैं, मैं पूरा लिस्ट एक तैयार किया हूँ, उन तमाम लिस्टों को समझिए। पहले अप्लाई करने से पहले इन चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान रखिए। कहीं भी अगर कोई गलती है तो उसको भी सही कर लीजिए और उस अनुसार अगर कोई आपके कागजात नहीं बनी है तो उसको भी आप ज़रूर बनवा लीजिए। पहले मैं बता देता हूं कि आवेदन की प्रक्रिया कब से स्टार्ट होंगे। तो देखिए, आवेदन की प्रक्रिया किसी भी समय स्टार्ट हो सकते हैं, आज भी हो सकते हैं, कल भी हो सकते हैं और आने वाले एक हफ्ते में भी हो सकते हैं। इसका डेडलाइन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, पोर्टल कभी भी लाइव हो सकती है। अभी कुछ काम मैं बता रहा हूँ, ये सभी को करना बिल्कुल ज़रूरी है जो चाहते हैं 50,000 Scholarship का बेनिफिट लेना। Video अगर आपको पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि इसे लाइक कर दीजिएगा और इस video को सभी लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैक्सिमम लोगों का मैंने देखा है कि आवेदन जब स्टार्ट होते हैं तो आवेदन नहीं हो पाते। इनमें जो काम बता रहे हैं उनमें से किसी न किसी एक गलतियां उनके पास होती है, जिन कारण से भी उनका जो बेनिफिट है वो नहीं मिल पाता है। अभी फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलकर पूरी अपडेट आपको समझाते हैं। अभी आप देख पा रहे होंगे एक पीडीएफ हमने तैयार किया है जिसमें कई सारे अलग-अलग पॉइंट मैंने बताया है। ये पीडीएफ खुद से बनाया हुआ, कोई ऑफिशियल पीडीएफ नहीं है। इन बातों को ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैं अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इनमें जानकारी दिया है, क्योंकि विगत 5-6 सालों से मैं इस फील्ड में ही काम करता हूँ और कई बार मैंने Scholarship को लेकर देखा है जो स्टूडेंट कॉमन गलतियां करते हैं उन सबको मैंने इसमें जोड़ा है, जिनको आपको गलतियां नहीं करनी है अगर आपको बेनिफिट लेना है तो। देखिए, मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना स्नातक के लिए अगर आपको अप्लाई करना है 50,000 रुपये के लिए, तो कुछ यहाँ पर दस्तावेज पहले बताई गई है जिसको हर हाल में आपको बनवानी है। सबसे पहला चीज़ है कि अगर आपने ग्रेजुएशन पास कर चुके हैं तो ग्रेजुएशन का आपका ओरिजिनल मार्कशीट ये होना ज़रूरी है। जब भी अप्लाई होगा तो ओरिजिनल मार्कशीट ही आपको अपलोड करने की ज़रूरत होगी। तो अभी तक आपको ये नहीं मिला है तो आप अपने कॉलेज, यूनिवर्सिटी जहां से भी हो ओरिजिनल मार्कशीट लेकर अपने पास रख लीजिए। दूसरा चीज़ है कि आपका आधार कार्ड, आधार कार्ड में ये देखना है कि जो डिटेल है, जो आपकी ग्रेजुएशन की मार्कशीट है जिसमें आपकी जो नाम है, आपकी जो जन्म तिथि है, इसके अलावा अन्य जो डिटेल है जैसे आपके फादर का नाम है, तो आपके जो ग्रेजुएशन के मार्कशीट है उसके अनुसार है या नहीं ये दोनों डिटेल। अगर मान लीजिए उस अनुसार आधार पर डिटेल नहीं है, खासकर नाम और जन्म तिथि, ये अगर मिसमैच होगा तो फिर बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। आपको आधार कार्ड को अपने ग्रेजुएशन के मार्कशीट के अकॉर्डिंग इसको सुधार करवा लीजिए, अपडेट करवा लीजिए, अभी आपके पास समय है। तीसरा डॉक्यूमेंट है आपका रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, जिसे हम लोग निवास प्रमाण पत्र के नाम से बोलते हैं। अब कई बार मैंने ये भी देखा है कि निवास प्रमाण पत्र जब कोई लड़की बनाती है तो उनकी जब ग्रेजुएशन के बाद शादी हो जाती है तो उस समय क्या करती है कि जब बनाती है तो उसमें अपने पति का भी डिटेल दे देती है। तो ऐसा ना करें, निवास प्रमाण पत्र आप अपने पिता के ही डिटेल पे बनाएं ताकि आपको परेशानी ना हो, क्योंकि ये जो स्कॉलरशिप का बेनिफिट मिलता है ये अविवाहित लड़कियों को मिलता है। फिर पता चलेगा कि आप विवाहित हो चुके हैं, फिर आगे चलकर फॉर्म आपका रिजेक्ट भी हो सकते हैं। इसलिए निवास प्रमाण पत्र बनाते समय ध्यान रखें अपना नाम, पिता का नाम और जो ग्रेजुएशन में जो भी डिटेल है, जिस अनुसार नाम की स्पेलिंग है उसी अनुसार आपको जो है ये डिटेल आपको उपलब्ध करवानी है। अगला जो डॉक्यूमेंट है आपका बैंक पासबुक है। हालांकि बैंक पासबुक आपसे लगता नहीं है, लेकिन बैंक अकाउंट आपका होना ज़रूरी है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है कि बैंक जो भी आपका होगा वो आधार सीडिंग होना ज़रूरी है। ये नहीं होता है तो कई बार स्टूडेंट का जो बेनिफिट है लिस्ट में नाम आने के बावजूद, अप्लाई होने के बावजूद नहीं मिल पाता है। अब बहुत सारे छात्रा ऐसे हैं जिनका मान लीजिए चार पांच बैंक में खाता होगा। अब वो क्या करती है कि अंगूठा से पैसा तो हर बैंक से उनका निकल जाता, तो उनको लगता है कि मेरा आधार सीडिंग है, लेकिन ऐसा नहीं होता। देखिए, आधार लिंक अलग चीज़ है। आधार लिंक का मतलब ये होता है कि आप कहीं भी अंगूठा से पैसा निकाल सकते हो, वो आधार लिंकिंग होता है। आधार सीडिंग क्या होता है कि अगर मान लीजिए आपका पांच बैंक है तो आधार सीडिंग किसी एक ही बैंक में हो सकता है, सभी बैंक में नहीं हो सकता। तो ये आपको खुद से देखना है। तो आइए मैं पहले इसको भी चेक करना बताता हूँ। इसे चेक करने के लिए online update S T M dot in के वेबसाइट पर आएंगे, सर्च बॉक्स में लिखेंगे आधार सीडिंग। जैसे इतना लिखेंगे तो आपके सामने एक आर्टिकल आएगा, आप बैंक खाता आधार सीडिंग है या नहीं, ऑनलाइन कैसे देखना है, इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। डायरेक्ट यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर देखिए आधार सीडिंग का स्टेटस चेक करने का लिंक मिलता है, जिसके सामने क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे, एक ऑप्शन मिलेगा बैंक आधार सीडिंग जो है, यानी बैंक सीडिंग स्टेटस का, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। अब जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर या कैप्चा कोड डालना है, लॉगिन विथ OTP पे क्लिक करना है। आधार से जो नंबर लिंक होंगे उस पर OTP जाता है, उस OTP को यहाँ पर फिल करेंगे। लॉगिन वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना है। लॉगिन होते ही यहाँ पर आपका जो है एक छोटा सा फोटो दिखेगा और फिर आपको यही वही काम करना है, बैंक सीडिंग स्टेटस के सामने क्लिक करना है। आपके सामने इस प्रकार दिखा देगा कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो सीडिंग है या नहीं है, कब सीडिंग हुई है, किस बैंक में है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो ये आपने समझा। अब अगला चीज़ जो आपको करना है कि आपके पास एक मोबाइल नंबर होनी चाहिए जो आप खुद का दीजिए, क्योंकि कई बार फॉर्म आपका अप्रूव होते हैं, रिजेक्ट होते हैं या किसी कारण से उनको लगता है कि इसमें आवेदन में कुछ कमियां हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है उस मोबाइल पर सूचित किया जाता है। या आप जब अप्लाई करेंगे उसके बाद आपको यूजर आईडी पासवर्ड भी भेजे जाते हैं। तो कई बार मैंने देखा है कि अप्लाई करते समय कोई भी मोबाइल नंबर आप लोग दे देते हैं, बाद में यूजर आईडी पासवर्ड आता है, आपको पता ही नहीं चलता, फॉर्म आप फाइनलाइज नहीं कर पाते हैं। तो वैसे स्थिति में ये परेशानी आपको नहीं हो, इसलिए आप एक ऐसा नंबर दें जो अपने पास रखते हो। छठा चीज़ ये है जो आपकी ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी आपको लगने वाले हैं, ईमेल आईडी आप ज़रूर रखिएगा। एक और डॉक्यूमेंट है जो आपकी इनकम सर्टिफिकेट, वो भी आप ज़रूर बनवा लीजिएगा, जो कि हाल का होना चाहिए। तो ये सब दस्तावेज है जो आपको बनाकर हर हाल में रखनी है। देखिए इतना डॉक्यूमेंट होने के बाद यहाँ पर नोट में बताया गया है कि ग्रेजुएशन पास पचास हज़ार Scholarship का लाभ लेने हेतु आवेदन करने से पहले आप सभी को क्या है कि इनके पोर्टल पर नाम देखना जरूरी है कि आपका नाम इस पोर्टल पर चढ़ रहा है या नहीं चढ़ रहा है। ये देखने के लिए पुनः आपको कुछ नहीं करना है। मैंने वेबसाइट का जो लिंक दिया है online update S T M dot in पे ही आएंगे तो यहाँ पर सर्च बॉक्स जो मिलता है, इस सर्च बॉक्स में आपको बस लिखना है बी ए पास। जैसे ही इतना लिखकर आप यहाँ से सर्च करेंगे तो आपके सामने बी ए पास Scholarship का आर्टिकल मिलेगा, पूरी जानकारी मिल जाएगी। और नीचे आएंगे तो एक लिस्ट आपको मिलेगा, लिस्ट ऑफ एलिजिबल स्टूडेंट, जिसके सामने आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ जानकारी, जैसे आपका जो भी यूनिवर्सिटी है जिसका देखना है, साथ में आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उससे डालेंगे, फाइनल ईयर का मार्कशीट जो आपने लाया होगा वो मार्कशीट नंबर डालेंगे और यहाँ से सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस प्रकार बताएगा कि आपका जो रिजल्ट है पोर्टल पर अपलोड कर दिए गए हैं। जब भी पोर्टल खुलेगी तो आपको अप्लाई करने में कोई परेशानी नहीं होगी। अब जिन लोगों का यहाँ पर नाम नहीं शो करता तो ऐसा भी हो सकता है कि आपने अपने कॉलेज में अपनी, अ, डिटेल जो है नहीं प्रोवाइड किया होगा, यूनिवर्सिटी में अपनी डिटेल जैसे मार्कशीट, अन्य कई सारे डॉक्यूमेंट कई बार भूला गया था जमा करने के लिए, नहीं किया होगा, इन कारण से यहाँ पर अपलोड नहीं किए गए हैं। कई सारे यूनिवर्सिटी में डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत भी नहीं होती है, ऑटोमेटिक पोर्टल पर जो नाम है वो ऐड कर दिया जाता है। तो एक बार आप अपने यूनिवर्सिटी कॉलेज में ज़रूर इन चीज़ों को पता कर लीजिएगा अगर नाम नहीं शो कर रहा है तो। तो यहाँ तक आपने समझा। अगली चीज़ें है, जब भी आप इसके लिए अप्लाई करते हैं तो आपको अविवाहित ही दिखाना है। अगर आपकी शादी ग्रेजुएशन के बाद हो चुकी है तो ऐसा नहीं कि आप दिखाएंगे कि हम मेरी शादी हो चुकी है तो फिर इसका बेनिफिट आपको नहीं मिलता है। इस Scholarship का जो बेनिफिट है general, BC, EBC, SC, ST, EWS सभी श्रेणी के जो छात्राएं हैं उन सभी को दिए जाते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट थे, इनको आपको ध्यान रखना है और जो भी मिस्टेक मैंने बताया उसको खासकर आपको मिस्टेक नहीं करना है। हंड्रेड परसेंट आपको इस Scholarship का बेनिफिट मिलेगा। पोर्टल जब भी लाइव होगी तो यही इनका पोर्टल है जहां से अप्लाई कर सकते हैं। मैं इसका लिंक जो है आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। Online update S T M dot in के वेबसाइट से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर भी सारी जानकारी आपको बताई गई है। डेट अभी नहीं आई है इसलिए डेट को लेकर कोई यहाँ पर सूचना अभी नहीं दी गई है। उम्मीद करता हूँ आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस video को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कहीं भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।